नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शंकर गोस्वामी है और आप देख रहे हैं SG Farming चैनल। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कॉटन की एक बेहतरीन वैरायटी prime के बारे में। prime Verity के बारे में मैं बताऊँ तो मैंने इसी साल इसको लगा कर देखा। कुछ जो प्रचार करने वाले आए थे Rasi वाले, उन्होंने इसकी काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ की थी। इस वजह से मैंने ये सिर्फ एक पैकेट लगा के टेस्ट किया है। ये अपने केले वाला खेत है जो केला अपन ने खाली किया था, तो उसी में अपन ने इसमें लगा के चेक किया है। तो आप इसको देख सकते हो, इसकी जो डिज़ाइन बनी है, पौधे की हाइट ज़्यादा नहीं है, लगभग अभी साढ़े तीन फीट का हुआ है। कहीं कहीं पर अच्छी जैसे मोटी ज़मीन, जैसे नीचे काली मिट्टी है, यहाँ पर भी काली मिट्टी है, तो इस तरीके की में मतलब लगभग हो चुका है तीन फीट के आसपास। ओवरऑल पूरा तीन फीट, कहीं पर सवा तीन फीट, साढ़े तीन फीट ये हाइट बनी है और काफ़ी छतरी नुमा मतलब उसकी जो ग्रोथ है ये आप देख भी सकते हो, मतलब काफ़ी वहीं के वहीं पौधा फैल कर बना है। डिज़ाइन आप देख सकते हो और गेटे का साइज़ तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जो है शाखा है नीचे से लगभग चार पाँच चार पाँच शाखा के आसपास उसने निकाली है। और ओवरऑल ग्रोथ देखें तो काफ़ी बढ़िया है वैरायटी, मेरे को काफ़ी पसंद आई। क्यों? क्योंकि जो ज़्यादा हाइट वाली वैरायटी भी रहती है वो काफ़ी उसमें दिक्कत आती है, लेबर वगैरह को चुनाई वगैरह में दिक्कत आती है, फिर इंसेक्टिसाइड स्प्रे करने में भी काफ़ी दिक्कत आती है। तो उस तरीके से मेरे को ये काफ़ी बेस्ट वैरायटी लगी है। किस तरीके से इसका जो पिकिंग क्वालिटी रहेगा, मतलब जब कपास चुनाई होगी तो किस तरीके से इसका बोल फटता है, किस तरीके से उसमें से चुनाई में अच्छा रहता है या चुनने में दिक्कत आती है, तो किस तरीके का रहेगा ये आपको मैं अगले वीडियो में बताता रहूँगा। तो ये एक वैरायटी मेरे को काफ़ी बेस्ट लगी है। देखिए कहीं पर ये हाइट लगभग चार फीट के आसपास हो चुकी है। तो इस तरीके की ग्रोथ बनी और काफ़ी बेस्ट बना है, मतलब बहुत ही बेहतरीन मेरे को इसका काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिला है। काफ़ी फ्लावरिंग वगैरह फ्रूटिंग वगैरह तो लगभग सभी पौधों में सेम है, लेकिन आ, मतलब जो हाइट का जो मेरे को लगा है वो काफ़ी बढ़िया लगा है। और जो फैलाव है पौधे का नीचे से अच्छे से फैल कर चलता है और काफ़ी बढ़िया तरीके से फ्लावरिंग फ्रूटिंग हो रही है। आ, दोस्तों इस खेत में हमने जो है प्लांटेशन की थी लगभग चौबीस मई को। चौबीस मई का ये प्लॉट है और काफ़ी अच्छी कंडीशन पर है, बहुत ही बढ़िया कंडीशन है, फ्लावरिंग वगैरह अच्छे से हो रही है। और इसकी जो डिज़ाइन है वो मेरे को काफ़ी प्रभावित कर रही है कि काफ़ी अच्छे से मतलब उसको कुछ तोड़ाई वगैरह मतलब ऊपर से कोपल को जो अपन तोड़ते हैं हाइट ज़्यादा हो जाती है तो, या फिर लिहोसिन वगैरह मारकर या चमत्कार मार के जो रोकने की कंडीशन रहती है, इस तरीके की इसमें कोई कंडीशन नहीं रहेगी। इस वाले प्लॉट में भी ये जो लाइन से लाइन है वो चार फीट है और पौधे से पौधा ढाई फीट पर है। जो रो में मतलब पौधे से पौधे की डिस्टेंस है वो ढाई फीट पर है और जो है रो टू रो चार फीट डिस्टेंस है और काफ़ी बढ़िया इसमें मेरे को रिस्पॉन्स इसका लगा है। बाकी आप ओवरऑल ग्रोथ देखो तो काफ़ी बढ़िया है। अब मैं आपको अगर बताने की कोशिश करूँ कि जो छः सौ उनसाठ की क्या कंडीशन है केले वाले खेत में तो काफ़ी बेस्ट कंडीशन है। ये आप देख सकते हो यहाँ से ये राइट साइड prime है और लेफ़्ट साइड अपना छः सौ उनसाठ है और छः सौ उनसाठ की ग्रोथ भी काफ़ी बढ़िया निकल कर आई है। ये उसमें भी आप फ्लावरिंग फ्रूटिंग देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ निकल कर आई है। इंसेक्ट का अटैक काफ़ी नहीं रहा है इसमें, मतलब कोई ख़ास इंसेक्ट इस पर अटैक नहीं किया है, क्योंकि जो केले का खेत था तो केले में जो फर्टिलाइज़र पुराना यूज़ हुआ था तो वो काफ़ी इसको हेल्प कर रहा है। काफ़ी लेट लगाने के बाद भी आप इसकी ग्रोथ भी देख सकते हो, काफ़ी बेस्ट आई है और काफ़ी बढ़िया मतलब इसका रिस्पॉन्स मेरे को अच्छे से मिला है। ठीक है, तो इस तरीके की ग्रोथ इसमें आप छः सौ उनसाठ में भी देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया है प्लॉट। तो ये है अपना केले वाला प्लॉट। इसकी भी अगली वीडियोस में आपको बताता रहूँगा किस तरीके से इसकी ग्रोथ हो रही है, किस तरीके से फ्लावरिंग फ्रूटिंग हो रही है। आप देख सकते हो इसमें क्या है कि जो बॉल का साइज़ है छः सौ उनसाठ में काफ़ी बड़े साइज़ का बनता है, तो ये एक बेनिफिट मिलता है अदर वेराइटीज़। तो मान के चलो अगर आप दूसरी कोई सी भी वैरायटी में पचास बॉल लग जाते हैं और इसमें पैंतीस बॉल भी लगते हैं तो कॉटन का जो वेट है वो लगभग सेम निकल कर आता है। ये एक बेनिफिट मिलता है छः सौ उनसाठ राशि का ये, तो ये एक बेनिफिट है छः सौ उनसाठ का। और केले वाले खेत में अपन बात करें तो छः सौ उनसाठ के अंदर काफ़ी बेहतरीन मतलब रिज़ल्ट मिला है देखने को, आप देख भी सकते हो। ये आप फ्रूटिंग वगैरह देखिए काफ़ी अच्छे से आया है। और अभी जो है पानी लगभग पंद्रह से बीस रोज़ से खुल चुका है, तो इसमें ड्रिप भी हमने चला दी है, आप देख सकते हो फर्टिलाइज़र दिया था और ये ड्रिप से पानी चल रहा है। और आप ये ग्रोथ देख सकते हो, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ है। और ना कोई इंसेक्ट का अटैक है और ना ही कोई समस्या है इस खेत में। और फ्लावरिंग वगैरह काफ़ी अच्छी हो रही है और ऐसा फ्लावरिंग ड्रॉप होने की भी कोई ज़्यादा समस्या नहीं है। इस पर जो काफ़ी स्पीड से ये चल रहा था, केले का खेत है, इसकी स्पीड बहुत ज़्यादा तेज़ थी, तो इसके लिए हमने इस पर लिहोसिन का यूज़ किया है। और लिहोसिन के यूज़ के बारे में मैं आपको बता दूं कि लिहोसिन का यूज़ आप एक एम एल प्रति पंप से कभी भी ज़्यादा ना करें।
बहुत रेयर कंडीशन में अगर बहुत तेज़ स्पीड से आपका कॉटन चल रहा है तो आप डेढ़ एम एल ले सकते हो। इससे ज़्यादा आपको पंद्रह लीटर वाले पंप में नहीं लेना है, नहीं तो कपास आपका डैमेज हो सकता है, इसकी रिस्क आपकी रहेगी। चम, मतलब चमत्कार आप यूज़ कर सकते हो पंद्रह से बीस एम एल, ज़्यादा स्पीड हो तो पच्चीस से तीस एम एल भी आप यूज़ कर सकते हो चमत्कार। लेकिन लिहोसिन को आपको कभी भी एक पंप में एक एम एल से ज़्यादा नहीं लेना है। खूब रेयर कंडीशन में आपका प्लांट मतलब बहुत ज़्यादा तेज़ गति से ऊपर चल रहा है, हाइट ज़्यादा बढ़ रही हो तो ही आप डेढ़ एम एल लीजिए, नहीं तो लिहोसिन का यूज़ काफ़ी केयरफुली कीजिए, उसके बाद ही आपको अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। तो ये कुछ कंडीशन है कॉटन की। धन्यवाद दोस्तों।